Hello Dosto, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों यहां पर एक शेयर के बदले मिलने जा रहे हैं दस शेयर, मतलब स्टॉक स्प्लिट होने जा रहा है, ठीक है। और स्टॉक का प्राइस जानो कि कितना है, मात्र एक सौ चालीस रुपये का, और वो स्टॉक काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। मतलब दोस्तों आप अगर इस स्टॉक में हज़ार रुपये लगा देंगे, ठीक है, तो लगभग मान के चलिए आपके पास पाँच से छः क्वान्टिटी आ जाएगी, ठीक है। स्टॉक स्प्लिट हो जाएगा तो आराम से वो पचास से साठ क्वांटिटी बन जाएगी। Then उसका मोमेंटम आपको फ्यूचर में देखने को मिलेगा। तो ये है दोस्तों स्टॉक स्प्लिट बोनस का फ़ायदा, ठीक है। तो आप कौन सा स्टॉक है, किस प्रकार से काम करता है, ये सब हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यही बोलूँगा, आपने Profit guru channel को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा हो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में upstox और Angel broking का लिंक दिया है, वहाँ पर जाइए, फ्री में demat account open करिए और हमारे साथ Nifty, bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए। तो चलिए उस कंपनी की हम फंडामेंटल कंडीशन पहले देखते हैं कि क्या सही में वो स्टॉक इन्वेस्टमेंट करने के लायक है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो खाली आपको स्टॉक बीएसई के साइट पे लिस्टेड मिलेगा, ठीक है। मतलब बीएसई स्टॉक मतलब अपने को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे ही ये लिस्टेड मिलेगा। स्टॉक का मार्केट कैपिटल देखेंगे तो लगभग आठ सौ उनसाठ करोड़ का। पी अर्निंग रेशियो देखेंगे पाँच सौ अस्सी का, काफ़ी बेहतरीन पी अर्निंग रेशियो दिख रहा है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय की अगर मैं बात करता हूँ छः दशमलव पच्चीस परसेंट का। रिटर्न ऑन इक्विटी की मैं बात करता हूँ चार दशमलव तिरपन परसेंट का। बुक वैल्यू अगर आप देखेंगे बारह दशमलव बारह रुपये सात पैसे की। करेंट मार्केट प्राइस एक सौ उनचालीस रुपये, बावन बिग का हाई, बावन बिग का लो, then face value दस रुपये पर के हिसाब से। तो ये फेस वैल्यू दोस्तों आप एक रुपये पर शेयर के हिसाब से हो जाएगी, ठीक है। Then उसी के साथ अगर हम देखते हैं कि company company almost debt free. तो दोस्तों कंपनी के अंदर ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है, इंटरेस्टिंग फिगर्स है कि company almost debt free. Company को लॉस होगा तो उसके जेब से होगा, कंपनी को प्रॉफिट होगा तो उसके जेब में आएगा, ठीक है। और then उसके बाद आप देख सकते हो कंपनी ने यहाँ पर एक्सपेक्ट किया है कि जो हमारा क्वार्टर फोर्थ का रिजल्ट आने वाला है, क्वार्टर वन का रिजल्ट आने वाला है, ठीक है, वो काफ़ी अच्छा रहने वाला है। Then उसके बाद अगर देखें तो कुछ बताया जा रहा है कि स्टॉक है ना उसके बुक वैल्यू से करीबन दस दशमलव नौ तीन परसेंट ऊपर ट्रेडिंग कर रहा है। ये नेगेटिव चीज़ में आ रहा है, ठीक है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं इंटरेस्टिंग, ऐसे तो स्टॉक कितने कितने ऊपर ट्रेडिंग करते, ठीक है। डिविडेंड का पे आउट काफ़ी दिनों से कंपनी ने नहीं किया, ऐसा बताया जा रहा है, ठीक है। Low return of company has low return on equity, मतलब इक्विटी के फॉर्म में ढाई परसेंट तक का लास्ट तीन साल में स्टॉक ने नेगेटिव रिटर्न दिया है, ठीक है। Then उसके बाद अगर देखते हैं कि कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट, जैसे आप देख सकते हो मार्च 2018 से कंपनी बस छोटी सी सेल्स करती है, जैसे बारह दशमलव आठ एक करोड़ की जून में आप देख सकते हो करीबन, ठीक है, सितंबर में, दिसंबर में, मार्च में, यहाँ पर आप देख सकते हो हर क्वार्टर्स की आपको सेल्स ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिलेगी। और अगर अभी देखते हैं हम दिसंबर 2020 की, तो वहाँ पर इकसठ दशमलव इकतालीस करोड़ की सेल्स की है, ठीक है, जो सितंबर क्वार्टर से जून क्वार्टर से काफ़ी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर तो दो तीन क्वार्टर कंपनी की लगातार काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट देखने को मिला था। तो यही बोल रही है कंपनी की ऑब्वियसली बात है कि हम क्वार्टर फोर्थ और क्वार्टर वन आने वाले ये दो क्वार्टर में हम काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट पेश करने वाले, ठीक है। देन उसी के साथ साथ देखेंगे कंपनी का प्रॉफिट, तो देखिए बहुत छोटा छोटा कंपनी का प्रॉफिट निकलता है। यहाँ पर तो एक एक करोड़ रुपए कंपनी ने एक एक क्वार्टर में कमाया। देन उसके बाद अगर आप देखें तो zero point six three crore का यहाँ पर प्रॉफिट हुआ था दिसंबर क्वार्टर में कंपनी। मतलब कंपनी देखा जाए ना तो एक ग्रोइंग मोड में दिख रही है, ठीक है, जो पूरी तरीके से फेचिंग कर रही है दोस्तों अपने सेल्स को, अपने इंप्रूवमेंट को, और इसी प्रकार से आगे भी अपना इंप्रूवमेंट करती रहना। तो डेफिनेटली दोस्तों जो आज हमें स्प्लिट मिलने जा रहा है दोस्तों, ठीक है, उसका फ्यूचर में हमें बहुत बड़ा योगदान देखने को मिलेगा। देन उसी के साथ साथ अगर हम पूरे साल भर की कंपेयर करें 2015 से, तो पूरे साल भर में आप देख सकते हो दोस्तों 2015 में एक करोड़ की सेल्स की थी, 2016 में चौंतीस, 2017 में एक सौ अठहत्तर, अठारह में बहुत गिर गई थी सेल्स को चौहत्तर पे आ गई थी, उन्नीस में एक सौ पाँच, मार्च 2020 में लगभग सौ करोड़ की सेल्स। देन उसी के साथ साथ कंपनी का अगर हम प्रॉफिट देखें तो कंपनी का प्रॉफिट देख सकते हो जीरो जीरो हुआ था, एक करोड़ जीरो जीरो, लेकिन माइनस में आपको कहीं भी प्रॉफिट नहीं देखने को मिल रहा कि कंपनी ने माइनस में प्रॉफिट निकाला है, ठीक है। अगर हम कंपनी का नाम देखें तो कंपनी का नाम है एविक्सा लाइफ केयर लिमिटेड, ठीक है। अगर हम देखें तो ये एक कवित इंडस्ट्री लिमिटेड की मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, ठीक है। अगर हम देखें तो ये स्पेशलिटी क्या करती है, ऑयल बनाती है, ठीक है, ये स्पेशलिटी ऑयल, इंक ऑयल, ठीक है, रेडिएट ऑयल, ये सब ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है। जिससे क्या हो रहा है दोस्तों, कंपनी का अभी तो आपने देखा है कि ऑयल का कितना ज़्यादा यहाँ पर प्राइसेस इंक्रीज हुआ है, तो जिससे इस कंपनी को ज़्यादा फ़ायदा होगा दोस्तों। तभी इस कंपनी ने पहले से यहाँ पर कमेंट कर दिया है कि हमारा जो क्वार्टर फोर्थ का रिजल्ट आने वाला है उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फिगर्स है। अब चलिए दोस्तों हम स्टॉक की ऑफिशियली पीडीएफ के ऊपर चलते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो एवेक्सिया लाइफ केयर लिमिटेड, यहाँ पर आपको नाम देखने को मिल रहा है कंपनी का, अपडेटेड है दोस्तों 6 मई का, ठीक है। आप देखेंगे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन जो है, ठीक है। सब्जेक्ट क्या है सबसे पहले देख लेते हैं। सब्जेक्ट है दोस्तों board meeting of conditioning stock split sub division of share, मतलब दोस्तों यहाँ पर जो सब्जेक्ट है वो देखने को मिल गया है। तो जो मेन चीज़ है जैसे पॉइंट ऑफ व्यू वन, ठीक है, तो आप देख सकते हो तो recommended of share holder split sub division of equity share of the company for the existing existing face value of equity share A I N R, जो अपने इंडियन रुपीज़ के हिसाब से दस रुपये की फेस वैल्यू, ठीक है, तो each to ten equity share of the face value, मतलब दोस्तों ये दस रुपये की जो फेस वैल्यू उस पर आपको दस शेयर यहाँ पर मिलने जा रहे हैं। तो जो फेस वैल्यू है, face value of the I N R one each. मतलब दोस्तों जो दस रुपये की फेस वैल्यू वो अब कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि एक शेयर अब कितने का हो जाएगा, एक फेस वैल्यू का। पहले एक शेयर दस का था तो उस पर दस आपको स्प्लिट मिल रहा है। तो दोस्तों ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है। बाकी अभी अगर देखा जाए तो रिकॉर्ड डेट यहाँ पर नहीं आई है, ठीक है। जैसे ex record date record date आती है, हम आप लोगों को एक बार फिर से अपडेट करेंगे इस कंपनी के बारे में। उससे पहले भी आप खुद से भी टेक्निकल फंडामेंटल है आपका जो जो इंटरेस्टिंग फिगर्स से रिसर्च करने में दोस्तों करिए, देन उसके बाद ही इसमें इन्वेस्टमेंट जरूर करिए। ये नहीं है कितना बड़ा स्प्लिट दे रही है ये छोटी सी कंपनी तो हम जाके हज़ारों दो दो हज़ार क्वान्टिटी खरीद लें। देन दोस्तों अगर हम यहाँ पर स्टॉक का परफॉर्मेंस देखते हैं, ठीक है, चार्ट पे, तो यहाँ पर आप देख सकते हो लगभग पाँच दिन में आप देख सकते हो कि स्टॉक का मोमेंटम किस प्रकार से देखने को मिल रहा है। पाँच दिन में स्टॉक में लगभग साढ़े आठ परसेंट की तेजी दिख रही है। लास्ट एक महीने की बात करता हूँ, एक महीने में साढ़े चार परसेंट की। लास्ट छः महीने की बात करता हूँ, छः महीने में तो गिरावट देखने को मिल रही है। लास्ट एक साल की अगर मैं बात करता हूँ तो आप देख सकते हो एक साल में पचासी परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी दिखाई है। लास्ट पाँच साल में आप देख सकते हो कहाँ से कहाँ पहुँच चुकी है दोस्तों ये कंपनी, लगभग पंद्रह सौ परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो कंपनी दो हज़ार बारह से मार्केट में आई हुई है दोस्तों, और लगभग साढ़े तीन सौ परसेंट का अभी तक का उसने अपना परफॉर्मेंस दिया है। लेकिन जो पाँच साल में स्टॉक ने परफॉर्मेंस दिया है पंद्रह सौ परसेंट का, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो मैं तो यही बोलूँगा स्टॉक में दोस्तों अगर आप चौदह सौ रुपये, हज़ार रुपये, मतलब चौदह सौ लगाओगे तो दस क्वांटिटी आ जाएगी, दस पे आपको सौ क्वांटिटी मिल जाएगी। बहुत इतना आप लोगों के लिए एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट बन जाएगा। देन उसका फ्यूचर में आप लोगों को काफ़ी इंटरेस्टिंग फिगर्स देखने को जरूर मिलेगा, क्योंकि दोस्तों जो बोनस मिलता है उसका फ़ायदा यही रहता है, जो स्प्लिट मिलता है उसका फ़ायदा यही रहता है, आपकी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू उतनी रहती है। लेकिन दोस्तों जब स्टॉक मोमेंटम करता है ना तो उसका ओरिजिनल वैल्यू आप लोगों को फ्यूचर में पता चलता है। मान लीजिए अब ये स्टॉक कितना स्प्लिट होकर कहाँ पर चले चले जाएगा, यहाँ पर लगभग दस परसेंट नीचे, दस परसेंट नीचे मतलब लगभग चौदह पंद्रह रुपये पे, ठीक है, वहाँ से स्टॉक मोमेंटम करेगा, ठीक है। अगर मान लीजिए वहाँ से स्टॉक एक बार फिर से सौ पे आ गया और आप लोगों के पास यहाँ पर कितनी क्वांटिटी, दो दस क्वांटिटी पहले से थी, ठीक है, देन उस पर दस क्वांटिटी और मिल गई तो एक सौ दस क्वांटिटी। अब यहाँ पर आप कैलकुलेट कर सकते हो कि आपका इन्वेस्टमेंट जब एक सौ चालीस रुपये का मतलब चौदह सौ रुपये का हो रहा था, वो आज कितने का हो रहा होगा जब स्टॉक सौ रुपये आ जाएगा। तो ये चीज़ दोस्तों काफ़ी इंटरेस्टिंग रहती है। तो ज़रूर दोस्तों इस कंपनी पे आप फोकस करिए, इस कंपनी को अपनी नज़र में रखिए, देन उसके बाद जाके आप लोग उसमें इन्वेस्टमेंट करिए, ठीक है। तो ये बेहतरीन अपडेट था। इस बेहतरीन अपडेट के साथ दोस्तों मैं इस वीडियो को क्लोज करता हूँ। वीडियो को क्लोज करते समय मैं यही बोलूँगा, वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल पर अगर आप नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। Thank you दोस्तों।